नमस्कार आप देख रहे हैं पंजाब केस्री डॉट कॉम और मैं हूँ आपके साथ अनुजी आदब जोशी मट के बाद अब कर्ण प्रयाग शहर पर खत्रा मन रहा है जोशी मट की तरह यहां भी कुछ मकानों में दरारे आ चुकी हैं इसलिए लोग भी प्रशासन से परिशान हैं कर्ण प्रयाग में भी दैशत का महल बना हुआ है बता दे उपजिलाधिकारी चमोली की और से जारी इस नोटिस में कर्ण प्रयाग के बहुगुणा नगर के आठ मकानों को खाली करने के लिए नोटिस जारी किया गया है पिछले दिनों कर्ण प्रयाग के बहुगुणा नगर के कई मकानों में दरारे देखी गई थी जिसको लेकर प्रशासन का कहना है कि भविश्च में किसी बड़े खत्रे को देखते हुए आठ गरों को खाली करने का नोटिस जिया है जोशिमट से करीब 80 किलोमीटर दूर बद्रिनाद राश्च्य राजमार्ग पर मावारत में वर्णी कर्ण प्रयाग का बहुगुणा नगर और अपर बाजार का इलाका भी पिछले कई सालों से धस रहा है बतादे बहुगुणा नगर में बने लगबग 100 मकानों में से आदे मकानों में दरारे आ गई है 2013 के आसपास शुरू हुई जमीन दसने की घटनाओं और दरारों के लिए स्थानिये लोग विकास को जिम्मेदार मान रहे हैं कर्ण प्रयाग नगरपालिका परिशत के पूर्व अध्यक्षर सुभास गैरोला ने बताया कि 2015 में भारी बारिश के चलते बहुगुणा नगर की ऊपर की पहाड़ी से पूसकलन हुआ था जिसके मलवे से इस इलाके में नुकसान की शुड़ू आत हुई उन्होंने बताये कि उस दोरान नगरपालिका की और से स्थिती सुधारने के प्रयास किये गए थे जिसके बाद वैं कई सालों तक ठीक भी रहा इस बीच राश्यय राजमार के चोड़ी करण करण प्रयाग कनखूल सड़क की नाली ना बनने और जल निकासी को सही विवस् जा रहे हैं और उनमें दरारे आ रहे हैं जिसके बाद प्रशासन ने उन घरों को खाली करने के लिए नोटिस जारी किया है वहां भी जोशी मट की तरह हाल बने हुए हैं इसके साथ आप तमाम ख़बरों को जानने के लिए देखते रहिए पंजाबकेश्री.com झाल झाल झाल